हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको baby पैंट की stitching बताऊंगा कि किस तरीके से आप उसको सिलाई कर सकते हैं। लास्ट वीडियो में मैंने इसकी आपको कटिंग बताई थी कि किस तरीके से कटिंग करेंगे, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप जाके उस वीडियो को देख सकते हैं, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। साथ ही में दोस्तों, अगर आप इसकी stitching सीखना चाहते हैं तो इसकी वीडियो एंड तक ज़रूर देखना, आपको स्टेप बाय स्टेप सारी stitching बताई जाएगी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और आपको ये सिखाते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये हमारे जो मैंने पैंट कटिंग करके बताई थी लास्ट वीडियो में, उसमें मैंने बताया था कितना कपड़ा लगेगा, कैसे कटिंग करेंगे, तो आप ये वीडियो ज़रूर देखना। उसके बाद देखिए दोस्तों, ये छोटी सी पॉकेट है, ठीक है, ये हमारा फ्रंट पल्ला है, जो निशान लगा है, यहाँ दूसरी तरफ भी हमने निशान लगा लिया था। ये हमारा बैक वाला पल्ला है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, अभी हल्का सा प्रेस लगा लेते हैं हम इसके ऊपर, जिससे कि थोड़ा सा ये साफ़ हो जाए जो झोल वगैरह है। ये देखिए, अब इसको मैं थोड़ा सा हटा के यहाँ पे रख देता हूँ। अब देखिए दोस्तों, कमर जो हमारा फ्रंट वाला पल्ला है, जो हमारी टोटल जो हमारी क्या नाम है आपका, ये जो कमर है बाईस इंच है बच्चे की कमर, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, बाईस इंच है तो उसका आगे का हिस्सा जो बेल्ट तैयार रखेंगे वो हम रखेंगे ग्यारह इंच की तैयार। तो यहाँ पे मैंने बेल्ट थोड़ी ज़्यादा ली है, तो मैं यहाँ पे तकरीबन तेरह इंच के आसपास इस बेल्ट को कटिंग कर लेता हूँ और इसको कपड़े पे चिपका लेता हूँ। और इसमें लास्टिक कितनी चौड़ी लगानी चाहिए, तो वैसे तो जिस साइज़ में मैंने आपको बताई है इस साइज़ में आपको लास्टिक एक इंच चौड़ी लगानी चाहिए, लेकिन मेरे पास एक इंच की अभी अवेलेबल नहीं है, तो मैं सवा इंच चौड़ी लास्टिक लगा रहा हूँ। और जितनी चौड़ी लास्टिक लगाओगे उतनी चौड़ी आपको बुकरम वाली पट्टी यानी बेल्ट वाली पट्टी लगानी होगी। तो ठीक है दोस्तों, ये बता दिया मैंने आपको। अब आपको ये जो कपड़ा है, इस कपड़े को इस तरीके से ओपन करना है और यहाँ पर आपको ये चिपकाना है। तो देखिए, मैं सबसे पहले इसको ऐसे रख लेता हूँ, प्रेस लगाते हैं इसमें और इसको हम यहाँ पे चिपका लेते हैं, ठीक है। ये देखिए दोस्तों, इस तरीके से आपको यहाँ पे चिपकाना है। उसके बाद आप इसको इस तरीके से दोस्तों कटिंग करेंगे। चिपकाने के बाद दोस्तों आप इसको बिल्कुल किनारे से ऐसे एक बार और फोल्ड कर दें और इसको भी हम यहाँ पे प्रेस लगा लेंगे। ये देखिए, मैं यहाँ पे इसको ऐसे खींच रहा हूँ, जिससे क्या होगा, ये अच्छी तरीके से बैठ जाएगा। थोड़ा सा यहाँ पे दोस्तों झोल पड़ गया, आप देख सकते हैं। ये जो है ना झोल, ये आपका इसलिए पड़ा कि यहाँ पे पेस्ट पेस्टिंग सही से नहीं चिपकी थी, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सही से चिपकाने के बाद ही इसको पलट के लगाएं। अब यहाँ पर मैं इसको कटिंग कर लेता हूँ।
और इसको ऐसे करके दोस्तों यहाँ पे तकरीबन आधा इंच का इस तरीके से कपड़े को कटिंग करता हूँ मैं। और सेम आपको ऐसे करके जितना कपड़ा ये कटिंग किया इसके बराबर से ये भी कटिंग कर लेंगे। अब दोस्तों किस तरीके से stitching होगी तो चलिए मशीन पे और आपको ये बना के दिखाते हैं। तो देखिए दोस्तों सबसे पहले हमें पैंट को इस तरीके से ओपन करना है, ठीक है। ओपन करने के बाद जो बैक साइड वाला आसन है इसको ऐसे लेना है और यहाँ पे लगानी सिलाई। तकरीबन आधा इंच के मार्जिन दोस्तों हम इसे सिलाई लगाएंगे ऐसे, और इस तरीके से सिलाई घुमाते हुए ऊपर तक लेके आएंगे। ये देखिए यहाँ पे सिलाई लगा दी, फिर दोबारा से एक सिलाई लगाएंगे जिससे मजबूती आ जाए। और मैंने थोड़ा डार्क धागा लिया है जिससे कि आप लोग सिलाई को अच्छी तरीके से देख पाएँ। तो ये दो सिलाई लग गई, इसको हम अलग रख लेते हैं। अब दोस्तों फ्रंट वाला पल्ला लेते हैं। तो फ्रंट पल्ले में भी सेम हमें जो आसन वाला हिस्सा है इस पर दो सिलाई हमें लगा लेनी है। दोस्तों सिलाई लगाने के बाद आपको ऐसे करना है, और यहाँ पे देखिए तीन कट लगाए हुए थे मैंने, ये सारे कट मैंने कटिंग वाली वीडियो में बताए हैं। इसको आपको इस तरीके से फोल्ड करना है और कट के बराबर से आपको हल्का सा पक्का करके इस कट पे उतार देना है, ये निशान पे उतार देना है। ये देखिए ऐसे करके यहाँ उतार देंगे। तो जैसे हमने यहाँ पे प्लेट डाली है, देखिए इधर वाली प्लेट को हम ऐसे पकड़ेंगे, सेम तरीका है डालने का। देखिए ऐसे पकड़ेंगे तो यहाँ पर भी हम सिलाई लगा के दोस्तों इसको यहाँ पे उतार देंगे, ठीक है। यहाँ पे हमारे फ्रंट में जब प्लेट डल जाएगी तो हम इसको ऐसे सीधा करेंगे, ध्यान से देखें। अब दोस्तों ये वाली जो साइड है इस साइड में हम इसको ऐसे रखेंगे और ये हमारा जो पॉकेट थी इस पॉकेट को लेंगे और पॉकेट में ये कट आप देख सकते हो और ये थोड़ा तिरछा देख सकते हो। तो इसमें से एक इसको उठाना है, ठीक है, ये वाले पल्ले को, और ये कट वाले हिस्से को हम ऐसे रखेंगे, ध्यान से देखें ऐसे रखेंगे। अब जहाँ जहाँ कट है मैं निशान लगा देता हूँ, आपको नज़र आएगा ईजी। ये देखिए ये कट है और ये कट है। दोस्तों बस आपको क्या करना है, इस कट पे थोड़ा ऐसे करके सिलाई लगाएंगे आधा इंच तक, फिर इसको ऐसे घुमा लेंगे और बारीक सिलाई लगानी है आपको, यहाँ पे ध्यान रखें, ठीक है। ऐसे करके अब यहाँ पर भी सिलाई लगाएंगे हम, उतार देंगे, ठीक है। अब उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको तिरछे में एक कट ऐसे लगाना है, सिलाई के यहाँ तक देखिए ऐसे, सिलाई कटने ना पाए ये ध्यान रखें, एक कट ऐसे लगाना है। अब इसको हम ऐसे करके थोड़ा सा यहाँ नाखून लगा लेंगे, ठीक है। इधर वाले हिस्से को ऐसे करके यहाँ नाखून लगा लेंगे। फिर दोस्तों ये दोनों जगह नाखून लगा के इसको हम ऐसे करेंगे और यहाँ पर भी हम नाखून लगा लेंगे। तो ये सब नाखून हम इसलिए लगा रहे हैं जिससे कि हमें सिलाई लगाने में आसानी रहे। अब हम क्या करेंगे दोस्तों, इसको हम ऐसे वापस से ओपन करेंगे और अब इसको ऐसे पकड़ के देखिए ध्यान से ऐसे पकड़ के इसको ऐसे करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे हम सिलाई लगा लेंगे बिल्कुल किनारे पे। फिर इसको हम ऐसे घुमाएंगे। ऊपर वाली साइड में भी हम दोस्तों इसी तरीके से देखिए ऐसे पकड़ रखेंगे हम इसको, ऐसे पकड़ने के बाद इक्वल बिल्कुल दोस्तों किनारे पे आपकी सिलाई आ जाएगी। यहाँ पर नाखून इसलिए लगाया जाएगा जिससे कि हम दोनों ऊपर नीचे पल्लों में सिलाई बढ़िया से लगा पाएँ। फिर इसको हम इस तरीके से उतार देंगे। ध्यान से देखें, और मैं आपको नीचे पल्ले में भी दिखाता हूँ दोस्तों, सिलाई हमारी बिल्कुल किनारे पे आई है, ठीक है। उसके बाद इसको हम इस तरीके से रखेंगे। ऐसे रखने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए ध्यान से, ये आपकी पॉकेट इस तरीके से आएगी मिलके। बस आपको ऐसे मिलाना है पहले, फिर इसको ऐसे करना है, फिर ये लाइन से आपको ऐसे पकड़ना होगा, ठीक है, क्योंकि हम इसे गुम तभी कर पाएंगे। और ऐसे पकड़ने के बाद अब दोस्तों यहाँ पे लगाएंगे हम सिलाई, एक पैर की सिलाई लगाएंगे हम। और यहाँ पर लाने के बाद अब देखिए ये वाली किनारी ऑटोमेटिक मिल के आ जाएगी, ठीक है। और यहाँ पर भी हम सिलाई लगाएंगे। उसके बाद इसको ऐसे घुमाएंगे, यहाँ पर सिलाई लगाएंगे और उतार देंगे। अब दोस्तों इसको जब हम अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे तो ये किनारी है, इसको ऐसे करके कैंची की मदद से हल्की नोक निकाल लें, ठीक है। और यहाँ वाली साइड में भी आपको ऐसे करना है और कैंची की मदद से नोक निकाल लेनी है, ठीक है। ये दोनों नोक निकल के जब आप इनको ऐसे पकड़ेंगे तो ये इस तरीके से हो जाएगा। अब दोस्तों ये वाली जो साइड है इसको ऐसे पकड़ना है, जहाँ से हमने जोड़ना स्टार्ट करा था, यहाँ से हम एक सिलाई इसके एक पैर की छोड़ के लगाएंगे, जिससे क्या होगा अंदर का जो मार्जिन है वो बिल्कुल परफेक्ट दोस्तों सिलाई हो जाएगा। तो देखिए इसको ऐसे पकड़ना है और यहाँ सिलाई लगा लेनी है। और अब दोस्तों इसको ऐसे पकड़े पकड़े इस जगह पर सिलाई लगाएंगे और उतार देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हमारी पॉकेट गुम हो चुकी है, इसको हम ऐसे घुमाएंगे सीधी तरफ से, ठीक है। तो अभी हमारे पास ये जो कपड़ा ऊपर का बच रहा है, बस इसको इस एक तरफ मिलाना है इस तरीके से। मिलाने के बाद अब दोस्तों इस जगह से हमें सिलाई लगानी थोड़ी सी, और यहाँ पर हम एक पैर के मार्जिन से इस पर सिलाई लगाएंगे और उतार देंगे। तो बाकी जो भी फालतू कपड़ा होगा इसको कटिंग कर लेंगे इस तरीके से। देखिए ऊपर का जुड़ गया, अब नीचे वाले को आपको ऐसे रखना है। देखिए नीचे की साइड में आपका थोड़ा सा तिरछा ही बाहर निकलेगा, बस आपको यहाँ एक पैर के मार्जिन से इसको अटैच कर लेना, उतार देना है। जो भी फालतू कपड़ा होगा इसको कर लेंगे दोस्तों हम कट। कट करने के बाद आप देखें बच्चे का हाथ इसमें बहुत आराम से जाएगा और ये देख सकते हैं आप बैक साइड से आपका ये पूरा का पूरा गुम हो चुका है। तो ये पॉकेट आपकी लग चुकी है। अब बची दोस्तों आपकी प्लेट की बात, तो यहाँ पे प्लेट आपको इधर करके हल्का सा नाखून लगा लें इधर, और इधर वाले को भी आप ऐसे करके नाखून लगा लें, ठीक है, क्योंकि हम इसमें आगे बेल्ट पीछे इलास्टिक लगा रहे हैं, जिप वगैरह नहीं लगा रहे हैं। तो ये आप अपने घर में आराम से किसी बच्चे की बना सकते हैं। उसके बाद दोस्तों ये देखिए जो हमने बेल्ट जमाई थी इसको हम ऐसे लेंगे और जिस जगह पे हमारी बेल्ट जमी होगी उस जगह पर हम इसको एक बराबर ऐसे फोल्ड करेंगे कपड़े को, और यहाँ पर हम इस तरीके से फोल्ड करते हुए किनारे पे सिलाई लगाएंगे। कई लोग एक पैर की भी लगाते हैं, अगर फिनिशिंग से सिलाई ना लगा पाएँ तो एक पैर की भी सिलाई लगा सकते हैं। इस तरीके से फोल्ड करते हुए सिलाई लगानी है आपको।
अब उसके बाद देखिए दोस्तों आपका ये इस तरीके से आ जाएगा। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, ये वाले बेल्ट को इस तरीके से लगाना है जिससे कि ये पूरा गुम हो जाए। तो हम इसको क्या करेंगे, ऐसे ओपन करेंगे, ये कपड़े को हम ऐसे रखेंगे, ठीक है। ऐसे रखने के बाद अब यहाँ पे लगाएंगे दोस्तों सिलाई। ये देखिए इस तरीके से हम यहाँ पे सिलाई लगाएंगे। ये देखिए दोस्तों सिलाई लगाकर अब यहाँ पर इसको हम ऐसे करेंगे और बैक साइड से, इधर वाली साइड से हल्का नाखून ऐसे लगा देंगे, ठीक है। नाखून लगाना ज़रूरी है, इससे ये बैठ जाएगा बढ़िया से कपड़ा। और उसके बाद आप इसको ऐसे करें। अब ये जो साइड है दोस्तों, इस साइड को ऐसे फोल्ड करें। फोल्ड करने के बाद यहाँ पे हम इस पर सिलाई लगा देंगे ऐसे करके। इस तरीके से दोस्तों आपको यहाँ पे सिलाई लगानी है, आपके यहाँ पे बेल्ट बन जाएगी। एक पैर एक यहाँ पे आपको सिलाई लगा देनी है किनारे पे बिल्कुल बेल्ट के। तो आप देखेंगे हमारा बेल्ट वाला हिस्सा पूरा अच्छी तरह जुड़ चुका है। अब जो भी फालतू हमारा यहाँ पे बेल्ट है इसको हम कटिंग कर लेंगे इस तरीके से। अब दोस्तों हमें बैक पल्ला लेना है। बैक पल्ला लेने के बाद इसको हम ऐसे ओपन करेंगे, ठीक है। ओपन करने के बाद ये देखिए दोस्तों यहाँ पे मैंने एक कपड़ा कटिंग किया है जिसकी चौड़ाई होगी आपकी चार इंच। सवा इंच वाली में आपको चार इंच रखना है, जिसके अंदर आपकी लास्टिक प्रॉपर अच्छी तरीके से बैठ जाए लगाने के बाद, ठीक है। इसी हिसाब से मैंने कटिंग किया है, तो आप जितनी चौड़ी लास्टिक लगाएं उस हिसाब से कपड़े को कटिंग करेंगे। अब यहाँ पर हम इसको ऐसे रखेंगे और यहाँ पर हम आधे इंच के मार्जिन से इस पर सिलाई लगाएंगे। ध्यान से देखें, आधे इंच के मार्जिन से आपको यहाँ सिलाई लगानी है सीधी तरफ से, ठीक है। और सेंटर में जाने के बाद आप इस कपड़े को ऐसे करके घुमा लें और सिलाई लगाते रहें और यहाँ पे इसको उतार दें। उतारने के बाद दोस्तों इस कपड़े को ऐसे करेंगे और इसके ऊपर एक किनारे पे सिलाई लगाएंगे, बिल्कुल ऊपर, देखें ऐसे। सिलाई लगाने के बाद अब इसको बिल्कुल इक्वल एक बराबर सीधा कट कर लेंगे और ये वाली साइड है इससे भी बिल्कुल सीधा कट कर लेंगे। कट करने के बाद ध्यान से देखें, जब ये कट कर लेंगे उसके बाद आपको अपना फ्रंट वाला पल्ला लेना है, ठीक है। इसको हम बेल्ट के बिल्कुल ये जो सिलाई है ना, बेल्ट की सिलाई से बिल्कुल मिल के आनी चाहिए इस तरीके से। और इसके बाद हम यहाँ पे सिलाई लगा देंगे ऐसे करके।
ठीक है। उसके बाद इसको हम एक बराबर ऐसे रखेंगे और इस पर सिलाई लगाते आएंगे। और याद रखना ये पॉकेट वाली साइड है, तो यहाँ पे हल्का पॉकेट के किनारे जहाँ पे आपका पॉकेट वाली जगह है, देखिए जैसे ये जगह है पॉकेट की, इस जगह पर हल्का सा पक्का करना है, हल्का सा बिल्कुल, और पॉकेट दबने ना पाए, ठीक है। इस तरीके से सिलाई लगाएं। अब देखिए मैं बिल्कुल किनारे पे आ चुका हूँ यहाँ पर, और यहाँ हल्का पक्का करूँगा बस मामूली सा, और इसको एक बराबर रखें और यहाँ पर इसको इस तरीके से सेट करके सिलाई लगाएं। थोड़ी सिलाई लगाने के बाद अब इसको हम एक बराबर ऐसे पकड़ेंगे और पूरी लंबाई नापेंगे। लंबाई पूरी आनी ज़रूरी है क्योंकि यहाँ पे ओरेब होता है थोड़ा सा हल्का सा आड़ा, जिससे लंबाई छोटी बड़ी हो जाती है। तो देखिए हम इसको बिल्कुल एक बराबर ऐसे पकड़ लें, ठीक है। ये देखिए कट से कट मिल के आ रहा है। बस इस पर हम एक आधे इंच की मार्जिन से सिलाई लगा देंगे इक्वल। पकड़ना ज़रूरी है, इस चीज़ का ध्यान रखें। ये सिलाई हमारे यहाँ पे लग चुकी है। तो एक साइड कंप्लीट होगी। दूसरी साइड में आप देखेंगे ये वाली साइड हम इसको ऐसे लेके जाएंगे, बैक बड़ी है तो इसको ऐसे लेके जाएंगे। इसमें हम जो सिलाई स्टार्ट करेंगे वो नीचे से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। इसको एक बराबर ऐसे पकड़ेंगे देखिए, और अब जो सिलाई स्टार्ट करेंगे दोस्तों नीचे से स्टार्ट करेंगे। तो इसको ऐसे करके हम नीचे से स्टार्ट करेंगे सिलाई हम। और यहाँ पर जो सिलाई है दोस्तों, सिलाई मिलके बहुत ज़्यादा ज़रूरी, ये बहुत ज़रूरी है आपके इक्वल आनी। अगर आपका ये हल्का सा भी एक पैर ऊपर नीचे हुआ तो गड़बड़ हो जाएगी, क्योंकि लास्टिक हमारी बिल्कुल बराबर है। तो इसे बिल्कुल इक्वल रखना है। इक्वल ना आए तो आप खोल के दोबारा सिलाई लगाएं, ठीक है। इस पर सिलाई इस तरीके से लगाना है आपको, सीधा ऊपर तक सिलाई लगाते हुए आए और यहाँ पे उतार दें। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पे है जो आप देखेंगे ये बिल्कुल इक्वल मिल के आ गया। और इस साइड में भी दोस्तों आपका हल्का सा देखिए एक सूत का फ़र्क हो गया, ये नहीं होना चाहिए। तो ये किसी कस्टमर की नहीं है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, आप इस तरीके से की गलती ना करें। फिर आपको ये वाली जो साइड है इसको हमें ऐसे करना है, ठीक है, हल्का नाखून लगाना है। और ये जो सेंटर है इस सेंटर में हमें इस तरीके से फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करने के बाद जहाँ पे हमारा कट है देखिए ऑटोमेटिक यहाँ बैठ गया। बस आपको यहाँ पे आधा इंच का ऐसे फोल्ड करना है और आधा इंच का हमें यहाँ पे फोल्ड करना है और यहाँ पे लगा देंगे हम सिलाई। देखिए इस तरीके से हमें सिलाई लगानी होगी और बैक साइड में आपको सारा मार्जिन रखना है। और दोस्तों सेम इसी तरीके से जो दूसरा दूसरा वाला आपका पहुंचा है इसको भी फोल्ड कर लेंगे, यानी दूसरी तरफ की मोरी को भी सेम इसी तरीके से फोल्ड कर लेंगे। तो देखिए दोस्तों दूसरी तरफ भी मैंने फोल्ड कर लिया और जो भी फालतू कपड़ा होगा इसको हम कटिंग कर लेंगे इस तरीके से। तो मैंने दूसरी तरफ वाले को भी फोल्ड इसी तरीके से कटिंग कर लिया है। अब इसको हम इस तरीके से मिलाएंगे देखिए, एक बराबर, और यहाँ पर हम सिलाई लगाएंगे। तो देखिए दोस्तों इस तरीके से आपको पकड़ना है और यहाँ पे आधा इंच के मार्जिन से हमें सिलाई लगानी होगी। याद रखें हमने जो भी कटिंग की है आधा इंच का मार्जिन से ही हमें सिलाई लगानी होगी, चाहे आपका निशान आपका आए या ना आए, आपको आधा इंच के मार्जिन से सिलाई लगाएं। और इस तरीके से कट करके बस आपको ये ऐसे मिलाना है। देखिए आसन से आसन, और मैंने ओवरलॉक भी कर लिया, आप भी ओवरलॉक ज़रूर कर लें पहले से पहले, और इस तरीके से सिलाई लगाएं। अब यहाँ पे देखिए जब आसन वाली साइड आएगी तो नीचे वाला आसन का जो होगा इसको उस तरफ कर देंगे और इधर वाले को इस तरफ कर लेंगे, सिलाई लगाएंगे। एक सिलाई लगाने के बाद अब इसको हम दूसरे पाँव को ऐसे नापेंगे, ठीक है। इसको भी हम दोस्तों सेम सिलाई लगाते हुए नीचे तक जाएंगे, ऐसे करते हुए देखिए, और यहाँ पक्का करके उतार देंगे, ठीक है। अब दोस्तों इसको हम दोनों को इस तरीके से नाप लेंगे, ये इक्वल है या नहीं, बिल्कुल सही आ रहा है दोस्तों। अब इस पर एक सिलाई और लगा लेंगे तो हमारी ये कंप्लीट हो जाएगी। फिर हमें सिर्फ लास्टिक लास्टिक लगानी है। तो चलिए यहाँ पे एक सिलाई हम और लगा लेते हैं। तो दोस्तों पूरी पैंट यहाँ पे बन चुकी है, baby पैंट, ठीक है। वैसे इसी तरीके से आप बड़े को भी पैंट बना सकते हैं, जो बड़े लोग होते हैं उनकी पैंट बना सकते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे लास्टिक का मेथड थोड़ा अलग है बड़े वालों से। तो अब क्या करना है हमें, देखिए यहाँ पे जो इनकी कमर थी बाईस थी, और मैंने कटिंग करते बताया था कि बाईस का आधा ग्यारह, ग्यारह की आपकी बेल्ट होगी आगे की। तो यहाँ पे हम इसे नाप के दिखा देते हैं आपको, थोड़ा बहुत उन्नीस बीस हो सकता है, लेकिन नहीं, ये पूरा देखिए ग्यारह इंच के आगे की बेल्ट आ गई। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, ग्यारह में से हमें यहाँ पे माइनस कर देना ढाई इंच, ठीक है। तो कितना हो जाएगा दोस्तों आपका साढ़े आठ। बच्चे में आपको ढाई इंच माइनस कर लेना है तो साढ़े आठ बचेगा। साढ़े आठ इंच की आपकी लास्टिक तैयार आनी चाहिए। तो हम यहाँ पर एक इंच बढ़ा लेते हैं, साढ़े नौ कर लेते हैं, क्योंकि हमारा आधा इंच का मार्जिन इधर दबेगा, आधा इंच का मार्जिन हमारा इधर दबेगा। तो यहाँ पर हम इंची टेप को साढ़े नौ पे हम निशान लगाएंगे। तो देखिए लास्टिक पे हमें ऐसे करना है और ऐसे नापने के बाद साढ़े नौ पे हमें निशान लगाना है। देखिए मैं इसको ऐसे करूँगा और साढ़े नौ पे यहाँ पे निशान लगा लूँगा। ये निशान हमारा लग गया। अभी लास्टिक मैंने कटिंग नहीं करनी, बस हमें क्या करना है, इस साइड में फ्रंट वाली साइड से आपको ऐसे रखना है इसको, ठीक है। और यहाँ पर हम इसको एक बराबर इस तरीके से रख के लास्टिक को आधा इंच की यहाँ करेंगे इसे पक्का। ये देखिए इस तरीके से यहाँ पे पक्का कर लेंगे और इसको हम ऐसे हटा लेंगे, धागे को कर लेंगे कटिंग, ठीक है। कटिंग करने के बाद दोस्तों अब इसको हम इसको ऐसे घुमाएंगे, ध्यान से देखें, इसको ऐसे घुमाएंगे, इस साइड से हम हल्का सा नाखून लगा लेंगे। अब देखिए दोस्तों मेरे से एक सूत हल्का सा उन्नीस बीस हुआ है, इससे फिनिशिंग ख़राब हो जाएगी, लेकिन यही चीज़ आपको नहीं करनी, इस चीज़ का ध्यान रखें। बस आपको इस तरीके से करना है, ठीक है। और ऐसे करने के बाद अब ये वाली जो साइड है इसको हमें आधा इंच हमारा ऐसे फोल्ड होगा अंदर, इसको हम ऐसे फोल्ड करेंगे और इसको अंदर की तरफ इस तरीके से फोल्ड हमें करना है। प्रॉपर आपको इस तरीके से फोल्ड करना होगा।
और फोल्ड करने के बाद अब यहाँ पे दोस्तों एक किनारे पे सिलाई लगेगी। पहले हल्का सा पक्का होगा इधर, फिर इसे नीचे तक लेके आएंगे, फिर इसको हम ऐसे घुमा लेंगे। अब जो हम सिलाई लगाएंगे दोस्तों, इस पर इक्वल सिलाई लगानी, और याद रखिए कि सिलाई आपके लास्टिक में नहीं दबनी चाहिए, बस आपको ऐसे फोल्ड करना है, ठीक है। और इसकी जो सिलाई है ना, यहाँ पे देखिए मैं पास से दिखाता हूँ आपको, ये जो सिलाई है फोल्ड करने के बाद इसी सिलाई के ऊपर आपका ऐसे कपड़ा आना चाहिए और यहाँ पर आपकी यहाँ पे सिलाई लग जानी चाहिए इस तरीके से, ठीक है। बस आपको ऐसे घुमाना है और इस तरीके से मिलाना है और हल्का सा फोल्ड करके दोस्तों इस सिलाई पर रखना है और यहाँ पे सिलाई लगा देनी है इस तरीके से, जैसे मैं लगा रहा हूँ। आपको काटना नहीं है पहले, अभी पहले आप यहाँ पे इसको सिलाई लगा लें, फिर बाद में बताऊँगा किस तरीके से आपको लास्टिक को एडजस्ट करना है। बस आपको इस तरीके से मिलाना है, यहाँ पे आपको सिलाई लगानी है, ठीक है। बहुत ईजी है दोस्तों, बस आपको एक बार समझना है इसे, अगर समझ गए तो ये लास्टिक लगाना कोई भी मुश्किल नहीं है। अब देखिए यहाँ पर आने के बाद, इस जगह पर आने के बाद ये वाली जो साइड है आपको ऐसे लेके आना है थोड़ी दूर तक, ठीक है। अब यहाँ पे हल्का सा पक्का करूँगा मैं और यहाँ पर इसको निकाल लूँगा, ठीक है। अब देखिए दोस्तों निकालने के बाद ये वाली साइड है, हम इसको ऐसे खींचेंगे, ठीक है। ये खींच क्यों रहा हूँ मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों, ये इसलिए खींच रहा हूँ क्योंकि अब जो ये निशान हमने लगाया था इस पर हम कट कर लेंगे और जो भी हमारा लास्टिक है इसको हम बंडल को फोल्ड करके इसको अलग रख देंगे क्योंकि इसका काम हमारा ख़त्म हो चुका है। और अब जो दोस्तों ये है आपको इस तरीके से मिलाना है सिलाई से और यहाँ पर इसको पक्का कर लेना है, ठीक है। देखिए अब मैं यहाँ पर इसको ऐसे करूँगा और इसको पक्का करना बहुत हिसाब से, ऐसा ना हो कि आप उल्टा सीधा कर दें और आप लास्टिक लगाने में दिक्कत हो, तो पहले अच्छी तरह मिला लें फिर इसके बाद सिलाई लगाएं। अब देखिए मैं इसको यहाँ पे पक्का कर रहा हूँ। अब पक्का करने के बाद दोस्तों धागे वगैरह कटिंग करूँगा। अब दोस्तों देखिए पक्का करने के बाद हमें ये वाली जो साइड है इसको ऐसे करना होगा और जहाँ से सिलाई ख़त्म की थी वहीं से हम थोड़ी सी पीछे से वहाँ पे हल्का सा पक्का करके स्टार्ट करेंगे। और यहाँ पे देखिए ये आपका ऐसे फोल्ड हो जाएगा सब कुछ इक्वल, और यहाँ पर भी हम इस कपड़े को ऐसे फोल्ड करके बढ़िया से ये देखिए ऐसे यहाँ पे हम सिलाई लगाएंगे। तो दोस्तों पूरा का पूरा गुम हो जाता है इस तरीके से आप सिलाई लगाएंगे जब भी। और देखिए जब यहाँ पर आएंगे आप तो आपको सिलाई लगानी इस तरीके से हल्का सा पक्का करना है और यहाँ उतार देना है। और जहाँ से हमने सिलाई हटाई थी इसको कट करेंगे।
और वैसे भी अगर आपकी सिलाई यहाँ पे उतर भी जाती है तो ज़्यादा ध्यान ना दें, क्योंकि ये सारी चीज़ आपकी जब लास्टिक में गैदर्स बनेगी तो ये सब कुछ छुप जाएगा। तो ये देखिए मैं यहाँ पे गैदर्स बना रहा हूँ, इस तरीके से गैदर्स बनेगी आपकी, ये देखिए। तो ये सब आपकी सिलाई वगैरह यहाँ पे कुछ नज़र ही नहीं आएगी। इस तरीके से आप कर लें तो ये पूरी फिनिशिंग हो गई। और कभी भी आपको लास्टिक लूज़ या टाइट करनी है, बस आपको इतना हिस्सा खोलना होगा, यहाँ से इलास्टिक को आप बढ़ा सकते हो और कम कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों लास्ट और फाइनल सिलाई जो होगी इसकी वो ये होगी कि इसको आपको ऐसे करना है, हल्का सा यहाँ पक्का करना है और इसको इस तरीके से खींच के सिलाई लगानी है सेंटर में। ये देखिए इस तरीके से हल्का पक्का करना है, यहाँ पे आपकी पैंट बन चुकी है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे हमारी पैंट बन चुकी है, मैं आपको इसकी फ़ाइनल लुक अब दिखा देता हूँ। तो देखिए दोस्तों ये है इसकी फ़ाइनल लुक। मैंने इस पर प्रेस कर ली, आगे बेल्ट, पीछे इलास्टिक, साइड में पॉकेट, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके की दोस्तों हमारे यहाँ पे पैंट बन के आएगी नज़र। ये है बच्चों की पैंट, आगे बेल्ट पीछे इलास्टिक में बहुत आराम से दोस्तों आ जाएगी। मैंने अपने भतीजे की बना के दी थी, उसके बहुत अच्छी इसकी फिटिंग आई है। तो आप देखें इस तरीके से दोस्तों आप बना सकते हैं इस वीडियो को देख के। मान लीजिए आपकी बेटी है और आप उसके लॉन्ग कमीज़ पर या किसी भी चीज़ पे आप पैंट बना के देना चाहते हैं तो आप इस तरीके से बना सकते हैं इस वीडियो को देख के। तो आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you for watching.